Hello and good evening all. आशा है हर दिन की तरह आज भी आप सभी हमारे साथ जुड़ने का प्रयास कर रहे होंगे। जो भी मेंबर्स जुड़ते जाएँगे वो एक थम्स अप शो करेंगे, जिससे मुझे पता चल जाएगा कि आप जुड़ चुके हैं मेरे साथ, और फिर मैं अपनी क्लास शुरू करूंगी। मैं दो तीन मिनट पहले ही कोशिश करती हूँ आप लोगों के साथ जुड़ने की, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा समय जो है क्लास कर पाएँ। जैसे जैसे आप जुड़ते जाएंगे वैसे ही अपना थम्स अप शो करते जाएंगे, और मेरी वॉइस आपको क्लियर आ रही है कि नहीं वो भी थोड़ा सा आप कंफर्म कर देंगे। तो देखिए, ये हमारा fillerform का जो एजुकेशनल ग्रुप है इसको आप देख सकते हैं। इसमें बहुत सारे गवर्नमेंट पोस्ट जो हैं वो निकलते रहते हैं, उसके बारे में आपको सारी जानकारी मिलती रहेगी। जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए आप fillerform के साथ अगर जुड़ जाते हैं, सब्सक्राइब कर देते हैं चैनल को, तो आपको बहुत सारी जानकारी जो है वो मिल जाएगी। और कहाँ कहाँ वैकेंसीज़ हैं इसके बारे में आपको पता चल जाएगा, और कौन-कौन से एग्ज़ाम्स आप दे सकते हैं, क्या उन एग्ज़ाम को देने के प्रोटोकॉल्स हैं, ये आपको पता चल जाएंगे। तो that is very easy and मतलब आप आराम से कर सकते हैं, ये बहुत इजी है। सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और जुड़ जाइए हमारे इस एजुकेशनल वेबसाइट के साथ जिसका नाम है fillerform। और लेफ़्ट साइड में आपको दिख ही रहे होंगे कि हमारे जो टीचर्स हैं वो ctet के लिए क्लास ले रहे हैं, तो ये शो हो रहे हैं स्क्रीन पे। और फ्री कंप्यूटर क्लासेस भी आपको अवेलेबल हैं हमारे fillerform पे। बेसिक जो कोर्सेज होते हैं वो आपको यहाँ मिल जाएंगे और बहुत ही हेल्पफुल हो जाता है किसी भी एजुकेशनल हम जब ग्रुप में जुड़ते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हमको पता चलती रहती हैं ग्रुप के थ्रू, है ना। तो मुझे तो ये लगता है कि हर किसी को एक ग्रुप ज़रूर ज्वाइन करना चाहिए, जिससे कि आपको कुछ ना कुछ नॉलेज एवरीडे मिलती रहे, जिससे कि आप खुद को अपडेटेड फील करेंगे। अपडेट होना बहुत ज़रूरी है। तो ये जो है fillerform का आपने देख लिया, और आगे हम बढ़ते हैं। ये है हमारी टीम, और ये टीम जो है एवरीडे आपसे मिलती है मंडे टू सैटरडे। जो शुरू से आपको बता देती हूँ, सुबह हमारी क्लास शुरू हो जाती है वर्षा मैडम के साथ, जो कि लेती हैं सोशल स्टडीज़। और उसके बाद आते हैं हमारे चंद्रशेखर सर जी, और ये लेते हैं मैथ्स की क्लास टेन ओ क्लॉक पे।
सुखवंती मैम लेती हैं इंग्लिश की क्लास वन पीएम पे और सीडीपी क्लास रितु मैडम लेती हैं थ्री पीएम पे और ईवीएस मैं सोनाली आपके सामने हूँ और आरती मैडम लेती हैं हिंदी की क्लास, ये दस बजे लेती हैं रात को। तो मॉर्निंग से लेके पूरा नाइट तक आपका जो क्लास है वो बिल्कुल फिक्स है टाइम, एवरीडे हम इस टाइम पे आ जाते हैं, सिर्फ संडे आपका ऑफ रहता है। तो यहाँ देख सकते हैं आप स्क्रीन पे कि सी टेट और एच टेट के लिए आपको जो भी मटेरियल चाहिए, स्टडी मटेरियल, वो भी आपको मिल जाएंगे और आपकी रेगुलर क्लास होती है। देखिए कोई चीज़ में जब आप रेगुलर होते हैं ना तो उसका जो इम्पैक्ट होता है वो बहुत ही अच्छा होता है, गुड होता है हमेशा। और आप अगर रेगुलर नहीं है किसी चीज़ में तो वो कभी भी अच्छा नहीं होता। तो सबसे अच्छी चीज़ है, एक तो फ्री आपको मिल रहा है क्लासेस और एवरी डे आपकी क्लास है, संडे ऑफ है, संडे एक दिन तो होना चाहिए रेस्ट के लिए, तो ऑब्वियस है। तो ये रेगुलर क्लासेस जो है आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल हैं और अदर टेट्स के लिए भी आप ये ज्वाइन कर सकते हैं। बस ये हो जाता है कि जैसे आपने एच टेट के लिए तैयारी करनी है, सारे ऑलमोस्ट सब्जेक्ट भी वही रहते हैं, बट हरियाणा का एक आपका जुड़ जाता है क्योंकि एच टेट है, हरियाणा टेट है, तो उसमें एक जीके आपकी ऐड हो जाती है जो रिलेटेड टू हरियाणा होती है, ठीक है। तो हरियाणा का जो जीके है वो पोर्शन टेन मार्क्स का I think all around पूछा जाता है, तो ये एक ऐड एक्स्ट्रा हो जाता है अगर आप एच टेट दे रहे हैं तो। बाकी डिपेंड आपका सब्जेक्ट करता है कि आप कौन से सब्जेक्ट से कर रहे हैं और किस पोस्ट के लिए कर रहे हैं। EVS आपका मोस्टली पीआरटी के लिए है, मैंने जो बताया आपको, क्योंकि EVS जो है वो पीआरटी सेक्शंस में ही होता है थ्री टू फाइव, तो आपका जो एनसीईआरटी बेस्ड कोर्स है वही एग्जाम में बेसिकली पूछा जाता है और वही मैं आपको यहाँ पे प्रिपरेशन करवा रही हूँ। तो I think आप सब जुड़ रहे होंगे मेरे साथ, बट थम्स अप शो नहीं कर रहे हैं, पता नहीं क्यों। थम्स अप शो करिए जिससे मुझे पता चले कि आप मेरे साथ जुड़ चुके हैं। तो आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है, मोस्ट वेलकम है। और आज नवरात्रि का पहला दिन है और बहुत बहुत आप सभी को नवरात्रि की शुभकामनाएं मैं देती हूँ। मेरा नाम है सोनाली और मैं आपकी एवरीडे EVS की क्लासेस ले रही हूँ। और आपको यही कहना चाहूँगी कि देखिए, हर साल त्यौहार आते हैं, हर साल एग्ज़ाम्स भी आते हैं और कोई भी चीज़ को हमको छोड़ना नहीं है, दोनों को साथ लेकर चलना है। ना हमें त्यौहार छोड़ने हैं अपने और ना अपने एग्ज़ाम्स को छोड़ना है। तो ये दोनों चीज़ों में ही आपको एक मैनेज करना है टाइम को, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आपने टाइम मैनेज कर लिया तो आपने बहुत कुछ मैनेज कर लिया है ना। तो आप इस तरह से अपना स्केड्यूल बनाइए कि आपकी पढ़ाई भी इसमें डिस्टर्ब ना हो और कंटिन्यूसली आप जुड़े हुए भी रहें क्लास में और अपना पूजा जो करना है बिल्कुल करिए, वो भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो दुर्गा जी के नौ दिन की पूजा होती है ये बेसिकली देखिए शक्ति के लिए हम मानते हैं। तो मैं आप सभी को ये कहूँगी कि आपको सभी को इतनी शक्ति दें कि आप जो भी राह में आप आगे बढ़ना चाहते हैं उसके लिए आप अपना रास्ता खुद बनाएं, किसी से आपको मदद लेने की ज़रूरत ना हो और इतनी शक्ति आपके अंदर भर दे ईश्वर कि आप हर काम में सफलता पाएं। बस इसी आशा के साथ आज की क्लास हम शुरू करेंगे। और अच्छा, प्रियंका जी जुड़ गई हैं, पूजा जी, ये तो हमारे अब रेगुलर हो गए स्टूडेंट्स। आप लोगों को अब मैं बिल्कुल डेली देखना चाहूँगी और आप लोग को हैप्पी नवरात्रि, नमस्ते। बहुत अच्छा लगता है जब कोई रेगुलर रिस्पॉन्स देते हैं, रेगुलर जुड़ते हैं, तो हमको लगता है कि हाँ, हमारा जो काम है वो एटलीस्ट कुछ हद तक हमने उसको पा लिया है कि जो हम अचीव करना चाहते हैं। हम जो बता रहे हैं वो आपको समझ में आ रहा है, आपको हमारे साथ जुड़कर अच्छा लग रहा है। तो आज मैंने आप लोगों को कहा था कि रेगुलर का जो हमारा लेक्चर होता है वो थोड़ा बोरिंग हो जाता है, एवरीडे वही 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 हम पढ़ते हैं। तो जो अभी तक मैंने आप लोग को चैप्टर्स पढ़ाए हैं, बेसिकली जो फैमिली वाला जो हमारा था, फैमिली एंड फ्रेंड्स, उसमें से आज मैंने कुछ mcqs लिए हैं जिससे कि आप सभी जो हैं थोड़ा सा आज हल्का फील करेंगे, अच्छा लगेगा आप लोग को mcq सॉल्व करके। और फिर हम कल से जैसे हमारी रेगुलर क्लासेस हो रही थी उसी तरह से क्लासेस होंगी और बीच-बीच में इस तरह से mcqs मैं आप लोगों के लिए लाती रहूँगी, क्योंकि हमें अपना जो टॉपिक है वो भी कंप्लीट करना है। मैं चाहती हूँ कि टॉपिक्स के बारे में भी आपको काफ़ी डिटेल में बताऊँ और अब साथ-साथ हम थोड़ा-थोड़ा mcq भी करते जाएंगे, क्योंकि अब आप लोग के एक्चुअली क्या है, रिस्पॉन्स आने शुरू हो गए हैं। mcq में यही होता है कि जब तक रिस्पॉन्स ना आए तब तक मज़ा नहीं आता है। तो हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि जो CTET twenty twenty two twenty three का जो हमारा, मतलब 2022-23 का जो हमारा सीटेट का exam है वो आपकी free classes हैं। इसमें जल्द से जल्द आप ज्वाइन करिए और ज्वाइन करने से आपको फ़ायदा बहुत मिलने वाला है। मोस्ट प्रोबेबली कि आपके जो एग्ज़ाम्स हैं वो ऑनलाइन होने के चांसेस हैं, क्योंकि लास्ट ईयर से ये जो चल रहा है वो इसी तरह से फॉलोअप हो रहा है। अभी तक नोटिफिकेशंस नहीं आई हैं, थोड़ा सा है डिले हो रहा है, कोई चीज़ कभी-कभी डिले होती है। देखिए, जब कोई नए तरह से किसी काम की शुरुआत होती है तो उसमें कभी-कभी समय लगता है। एक्चुअली देखिए, आप खुद सोच के देखिए कि इतने लोग सीटेट का exam देंगे, इतना बड़ा नेटवर्क उसमें बिजी होगा, एक ही टाइम पर सारे लोग उसमें वर्क करेंगे, तो सर्वर भी आपका बहुत अच्छा होना चाहिए। ये सब बहुत सारी चीज़ें जो टेक्निकल चीज़ें होती हैं इनको भी दुरुस्त करना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये सारी चीज़ें देखते हुए कब तक नोटिफिकेशन आएंगे, बट हमारी तैयारी जो है वो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो लेट हो रही है, है ना। हम अपनी तैयारी में ज़रूर लगे रहेंगे और डेट जब आ जाएगी हम रेडी रहेंगे। तो हमें अपनी तैयारी में कमी नहीं करनी है, उसको बिल्कुल पक्का रखना है और आगे बढ़ते रहना है, ठीक है। तो हम आगे बढ़ते हैं और अपना जो फर्स्ट mcq है उसको देख लेते हैं। मोस्टली आपका फैमिली एंड फ्रेंड्स और जो आपका गेम्स से रिलेटेड था, इस इस टाइप के जो आपके प्लांट से रिलेटेड, इसी तरह के क्वेश्चंस जो हैं आपके इसमें मैं अभी ऐड करूंगी। कुछ पेडागॉजी के क्वेश्चंस भी आपको रहेंगे तो आप समझेंगे कि हाँ पेडागॉजी के क्वेश्चंस किस तरह, अलग से कोई पेडागॉजी इसमें है नहीं। पेडागॉजी के question जो हैं वो एक्चुअली सीडीपी से होकर ही जाएंगे आपके, ठीक है।
ये साइकोलॉजिकल आपके क्वेश्चंस रहेंगे जो आपको थोड़ा सा खुद भी समझना होगा कि ये क्या चाह रहा है पूछना। question को कई बार होता है कि हमें आंसर पता होता है बट हम question को समझ नहीं पाते हैं। तो मैं आप लोगों से यही कहूँगी कि आप question को पढ़िए और उसको ध्यान से पढ़िए। अभी जैसे फर्स्ट मैंने आप लोगों को दिखाया कि आंसर भी आने लगा, वेरी गुड, मतलब मेरा पढ़ाना अच्छा है, मुझे लग रहा है कि आप लोग <laughs> तुरंत आंसर कर रहे हैं। Nice, very good Priyanka ji and Pooja ji, आप लोग का तो पेपर हंड्रेड परसेंट क्लियर होने वाला है। आप लोग अगर रेगुलर जुड़े रहते हैं मेरे साथ और आंसर बिल्कुल राइट है, थोड़ा सा हल्का सा डिस्क्राइब भी कर देती हूँ मैं, बहुत अच्छा, वेरी गुड। तो देखिए, family in which the mother, father, one child and his uncle are living present and example which family. किस फैमिली के ये उदाहरण हैं जिसमें कि एक फैमिली में uh, माता पिता, एक बच्चा, उसके चाचा रहते हैं। तो ये एक संयुक्त परिवार का मतलब जॉइंट फैमिली का है, न्यूक्लियर मतलब एक छोटी फैमिली, नाभिक परिवार भी कहा जाता है, पेट्रीलोकल फैमिली पितृस्थानिक, या फिर नन ऑफ द अबव। तो ये चारों में जो है आंसर जो है वो है फर्स्ट संयुक्त परिवार। जैसा कि मैंने आप लोगों को जब पढ़ाया था तो काफ़ी डिटेल में कोशिश की थी पढ़ाने की, और इसमें फैमिली में कुछ चीज़ें रह गई थी, उसको मैं आज और भी ऐड कर दूंगी, उससे आप लोग थोड़ा सा और डिटेल में चले जाएंगे। कुछ दो तीन पॉइंट्स हैं जो मुझे लगे कि मिसिंग हैं, उनको मैंने आज ऐड किया है इसमें। तो ये तो हमारा बहुत ईजी question था। कभी-कभी इतने ईजी क्वेश्चंस आ जाते हैं और कभी-कभी इन्हीं को घुमा फिरा करके भी दिया जाता है। तो ठीक है, तो ये आप लोगों को I think clear ही है कि भाई अगर माता पिता है, एक बच्चा है और उनके साथ कोई भी एक और फैमिली मेम्बर जुड़ जाता है तो वो संयुक्त परिवार। अगर यहाँ पे चाचा जी नहीं रहते होते तो फिर क्या होता कि माता पिता और एक बच्चा होता, तो इसमें आंसर हो जाता आपका सेकंड वाला, मतलब न्यूक्लियर फैमिली हो जाता। ठीक है, तो ये हमारा हो जाएगा इसमें जो आंसर है, एक मिनट मैं पॉइंटर ले लेती हूँ, काफ़ी इजी हो जाएगा मेरे लिए भी। और तो इसमें हमारा जो आंसर है वो हो गया जॉइंट फैमिली। ठीक है, इसमें किसी को कोई डाउट तो नहीं है? अगर किसी को भी कोई डाउट लगता है, कुछ भी आपको ऐसा फील होता है कि नहीं हमें समझ में नहीं आ रहा है, तो आप बिल्कुल पूछते भी जाइएगा साथ में। तो हम नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और हमारा नेक्स्ट स्लाइड जो है वो है कि which one of the following statement incorrect regarding friend and friendship. कौन सी स्टेटमेंट जो है ये गलत है? देखिए इस तरह का घुमाव फिराव वाला question जरूर रहेगा, ये आपकी पेडागॉजी में आ जाती है कि कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही नहीं है। आप question को बड़े ध्यान से पढ़िएगा। मित्र और मित्रता के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है या सही नहीं है। ठीक है, तो फर्स्ट है in true friendship it is important to give gifts to each other. सच्ची दोस्ती में एक दूसरे को नियमित रूप से उपहार देना जरूरी है।
ठीक है। सेकंड है, friends usually motivate other friend and also share their joy and sorrow. दोस्त आमतौर पर एक दूसरे दोस्त को प्रेरित करते हैं और अपना सुख दुख भी बांटते हैं। Third is friends do not need to have some choices in term of food and clothing. दोनों दोस्तों को भोजन और कपड़ों के मामले में समान विकल्प रख-, विकल्प रखने की आवश्यकता नहीं है, मतलब एक जैसा होना ज़रूरी नहीं है कि वो एक जैसे ही हों। It is not important that friend should be of more और लेस सेम एज। यह ज़रूरी नहीं है कि दोस्त कमोबेश एक ही उम्र का हो। इसमें से कौन सा जो है आंसर, इसमें से आप लोग को लगता है कि वो मित्र और मित्रता के संबंध में सही नहीं है? पूजा जी ने दिया है सी आंसर और प्रियंका जी ने दिया है ए आंसर। एक बार आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे question को। मित्र और मित्रता के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? इस चीज़ को बड़ा ध्यान से आप पढ़ेंगे कि उसमें लिखा क्या हुआ है। इसमें चार अलग-अलग बातें कही गई हैं कि सच्ची दोस्ती में एक दूसरे को नियमित रूप से उपहार देना ज़रूरी है। दोस्त आमतौर पर दूसरे दोस्त को प्रेरित करते हैं और अपना दुख सुख भी बांटते हैं। दोस्तों को भोजन और कपड़ों के मामले में समान विकल्प रखने की आवश्यकता नहीं है। यह ज़रूरी नहीं है कि दोस्त कमोबेश एक ही उम्र का हो। तो इसमें पूजा जी ने दिया है सी आंसर, बट पूजा जी ये रॉन्ग आंसर है और प्रियंका जी का आंसर जो है A, that is right answer. देखिए इसको थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ आप लोगों के लिए। आ, मित्र और मित्रता के संबंध में कौन सा कथन गलत है? ठीक है, आप किसी से दोस्ती कर रहे हैं तो आप उसको गिफ्ट देंगे तभी वो दो, दोस्ती आपकी सार्थक होगी कि आप उसको एक लॉयल दोस्त के रूप में अगर प्रेजेंट करते हैं खुद को तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। ये आपको देखना है कि क्या हम जो हैं उस दोस्ती में लॉयल हैं, हमने वो काम किया है जो एक दोस्त को करना चाहिए। ठीक है, तो ये जो है ये हमको देखना है। और क्या गिफ्ट देंगे तभी वो हमारा दोस्त बनेगा? तो ये तो वैसी बात हो गई कि भाई किसी को गिफ्ट दे के हम अपने मतलब के लिए उसको दोस्त बना रहे हैं कि इसको एक गिफ्ट दे देते हैं आज कुछ महंगा वाला तो ये हमारा दोस्त बन जाएगा। तो ये तो मतलब की दोस्ती हो गई ना। तो ये जो फर्स्ट जो पॉइंट है आपका, ये ये फर्स्ट पॉइंट जो आपका है ये राइट इसमें होगा। ऐसे तो ये गलत है, पर इसमें कहा गया है कि गलत कौन सा होना चाहिए, तो गलत आपका ये फर्स्ट वाला होगा। और भी हमारे साथ बहुत लोग जुड़ रहे हैं जो थम्स अप नहीं शो कर रहे हैं और आंसर नहीं कर रहे हैं। आंसर करिए, आप लोगों को भी अच्छा लगेगा, एक जुड़ाव महसूस होगा, मुझे भी अच्छा लगेगा कि आप लोग आंसर कर रहे हैं। तो देखिए, सच्ची दो, दोस्ती जो होती है उसमें कभी भी उपहार देना ज़रूरी नहीं होता, कभी भी ये नहीं होता कि हम उसको गिफ्ट्स दें, ठीक है। और देखिए सेकंड पॉइंट में क्या लिखा है कि दोस्त आमतौर पर दूसरे दोस्त को प्रेरित करते हैं, अपना दुख सुख भी बांटते हैं। हम अपने कोई तकलीफ में हैं तो अपनी तकलीफ भी उसको बताते हैं, हम खुशी में होते हैं तो खुशी भी उसके साथ बांटते हैं। सेकंड सॉरी थर्ड है, दोस्तों को भोजन और कपड़ों के मामले में समान विकल्प रखने की आवश्यकता। ऐसा नहीं है कि भाई मेरे दोस्त ने अगर आज एक जीन्स खरीद ली है तो मुझे भी जीन्स खरीदनी पड़ेगी तभी मैं उसका दोस्त हो पाऊंगा, ऐसा तो है नहीं। तो ये बिल्कुल सही है, इसमें कोई भी समान विकल्प रखने की आवश्यकता नहीं होती है कि उसके पास जैसी पेंसिल बॉक्स है वैसी मेरे पास भी होनी चाहिए, ऐसा कोई भी आ, बात नहीं होती है। किसी फ्रेंड के पास अगर कार है तभी वो मेरा दोस्त होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये दोस्तों में कोई भी समान विकल्प होने की ज़रूरत नहीं है। दोस्ती जो होती है वो तो दिल से होती है, एक लॉयल हम उसके प्रति क्या व्यवहार करते हैं उससे होती है। और लास्ट पॉइंट है, ये ज़रूरी नहीं है कि दोस्त कमोबेश एक ही उम्र का हो। तो दोस्ती जो है ये तो उम्र नहीं देखती है, ये तो सभी जानते हैं। मेरे कई ऐसे फ्रेंड्स हैं जो मुझसे करीब करीब फिफ्टीन ईयर्स बड़े भी हैं और कई ऐसे फ्रेंड्स भी हैं जो फिफ्टीन ईयर्स छोटे भी हैं। तो आप सोचिए कि बहुत लंबा गैप होता है टेन टू फिफ्टीन ईयर्स का, लेकिन मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड्स हैं जो काफ़ी उम्र में मुझसे कम हैं और काफ़ी उम्र में मुझसे ज़्यादा हैं। मेरे हम उम्र तो हैं ही, वो तो हमारे होंगे ही, जो क्लासमेट्स हमारे स्कूल टाइम के होते हैं या कॉलेज के होते हैं वो तो हैं ही, हमारे नेबर्स कई बार होते हैं। लेकिन कई ऐसे भी हैं जो बहुत उम्र में कम हैं या बहुत ज़्यादा हैं उम्र में। और मैंने ये देखा है कि जो उम्र में हमसे ज़्यादा हैं वो अपने एक्सपीरियंसेस हमको बताते हैं और हमें गलत काम करने से रोकते हैं। तो दोस्ती में तो ये होता है कि वो एक हमको आ, सिखाते हैं कई चीज़ें, अच्छी चीज़ें, हमको गलत रास्ते से चलने से रोकते हैं कि नहीं आप ये करोगे तो ये गलत है। और जो हमसे जो छोटे उम्र के जो मैं आपको बता रही हूँ वो इतने ज़्यादा एडवांस्ड हैं कि वो मुझे कई चीज़ें बताते हैं कि नहीं नहीं ये ऐसे नहीं मैडम, आप इसको ऐसे करिए। तो उनसे मैं बहुत कुछ सीखती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स जो होते हैं इसी तरह के होते हैं कि वो आपको जीवन में कई चीज़ें सिखा जाते हैं। तो इसमें देखिए पहला वाला जो पॉइंट है दैट इज़ नॉट राइट, ये मित्र और मित्रा मित्रता के संबंध में ये कथन गलत होगा, ठीक है। तो यहाँ तक आप लोगों को क्लियर हो गया होगा आई थिंक. आगे बढ़ते हैं। मैं कोशिश कर रही हूँ कि आप लोग को साथ साथ एक्सप्लेन भी करती चलूँ जिससे कि आप लोग थोड़ा सा समझ पाएँ इस चीज़ को, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं which one of the following statement is correct regarding friend. अब देखिए, अब इसमें करेक्ट कौन सा ही आपको पहले वाला तो गलत था, इस चीज़ को आपको बड़ा ध्यान से सुनना है, समझना है। इसमें आपको करेक्ट रिगार्डिंग फ्रेंड्स जो करेक्ट आपका सेंटेंस है उसको चुनना है, ठीक है। तो मित्र के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है?
They ensure they talk to each other daily, वो इंश्योर करते हैं कि हम लोग रोज बात करेंगे। They don't share their personal life with each other, वे एक दूसरे के साथ अपनी निजी ज़िंदगी को साझा नहीं करते हैं। They never argue about important thing, वे महत्वपूर्ण बातों के बारे में कभी बहस नहीं करते हैं। और they try to spend quality time with each other, वे एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम मतलब एक बहुत ही अच्छा खुशनुमा समय बिताते हैं। तो पूजा जी का आंसर आ गया, बिल्कुल झटपट आंसर आ रहा है, वेरी गुड। एकदम तैयारी में मतलब लग गई हैं कि केबीसी में जाना है आपको, तो लग रहा है देख के कि आप केबीसी में वो फास्टर फिंगर फर्स्ट होता है ना, बस उसी में लगे हुए हैं आप। गुड, बहुत जल्दी आपका आंसर आ रहा है। और, और लोगों का मैं वेट कर रही हूँ, और लोग आंसर नहीं कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं और लोग वो नहीं समझ में आ रहा है मुझे। आंसर करिए, जल्दी जल्दी आंसर करिए तो थोड़ा मज़ा आएगा। बस दो लोग ही आंसर कर रहे हैं, बाकी लोग आंसर क्यों नहीं कर रहे हैं? बाकी लोगों को भी आंसर करना है। और हमारे बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं आज आए नहीं हैं, जानकी जी आज नहीं आई हैं, आरती जी नहीं आई हैं और बुधना जी नहीं आ रहे हैं। क्या बात है, पलक हमारे साथ जुड़ी थी, मीनू जी जुड़ी थी, खुशबू जी जुड़ी थी, कल काफ़ी लोग जुड़े थे, कहाँ चले गए सब लोग? लग रहा है ये बड़े व्यस्त हैं पूजा पाठ में। तो इसका आंसर डी बिल्कुल राइट है कि हम जब फ्रेंड के साथ मिलते हैं तो क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं। देखिए ये सब जो है question आपकी रिलेटेड टू पेडागॉजी ही आएगी। एक ये खुद को आपको सोचने वाली बात है कि जब हम फ्रेंड्स के साथ मिलते हैं तो हमको लगता है कि वाह कितना अच्छा दिन बीता। कभी-कभी होता है कि आ, हम एक हफ्ते लगातार काम करते हैं, कहीं हम वर्किंग हैं, बहुत टायर्ड फील करते हैं, लगता है कि अरे कितना काम का बोझ है। लेकिन जब हम फ्रेंड से मिलते हैं, थोड़ा आउटिंग करके आ जाते हैं, कभी उसके साथ मिल आते हैं या वो हमारे पास आ जाता है मिलने, तो कितना अच्छा लगता है। कल भी आ, हुई थी मैम क्लास? नहीं, कल प्रियंका जी कल क्लास नहीं हुई थी, कल तो संडे था। संडे आपकी क्लास नहीं होती है, मंडे टू सैटरडे क्लास रहती है, ठीक है। संडे आपका नहीं रहता है क्लास। और किसी दिन अगर मैं क्लास मान लीजिए ऐसे वर्किंग डेज में मंडे टू सैटरडे अगर किसी दिन ऐसी कोई इमरजेंसी आ जाती है, अगर मैं क्लास नहीं लेने वाली हूँ तो मैं आप लोग को इन्फॉर्मेशन भी दे दूँगी। आप लोग तो जुड़े हुए हैं टेलीग्राम पे, तो आप लोग को इन्फॉर्मेशन मॉर्निंग में ही मिल जाएगी। मैं एवरी डे एक वॉइस मैसेज आप लोगों के लिए छोड़ती हूँ, तो वो वॉइस मैसेज भी आप प्लीज़ ज़रूर सुनिएगा कि मैं क्या कह रही हूँ उसमें। उसमें हमारा या तो टॉपिक के बारे में मैं डिस्कशन कर लेती हूँ थोड़ा सा कि हमारा टॉपिक क्या रहेगा, और अगर किसी दिन ऐसा कोई आ जाता है किसी कारण से मैं क्लास नहीं ले पा रही हूँ, कोई इशू हो रहा है, तो फिर मैं आप लोगों को उसमें इन्फॉर्म भी कर दूँगी कि क्यों नहीं ले रही हूँ या नहीं ले पा रही हूँ, जो भी है, तो आपको सारे इन्फॉर्मेशन रेगुलर मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये मैं पूरी कोशिश करती हूँ।
अच्छा कल कल मीन्स सैटरडे को। ओके ओके हाँ। कल मीन्स सैटरडे हाँ प्रियंका जी सैटरडे की बात कर रही हूँ मैं, कल नहीं सैटरडे मीन्स कल मतलब सैटरडे हाँ। जो हमारी लास्ट क्लास हुई थी उसकी बात कर रही हूँ। ओके ओके तो आप लोग को ये वाला भी पॉइंट आई थिंक क्लियर हो चुका होगा। किसी को भी अगर कोई दिक्कत हो रही है तो वो बिल्कुल पूछेंगे, इसमें आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि अरे हम क्या करें, पूछें नहीं पूछें, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो जो हमारा पॉइंट है वो है वे एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम बिताने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हम क्या हो जाते हैं, जो स्ट्रेस भरी हमारी लाइफ होती है उससे हम थोड़ा सा बाहर निकल आते हैं। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया है। तो अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट स्लाइड पे। तो देखिए नेक्स्ट हमारा जो स्लाइड है वो है अकॉर्डिंग टू एरिस्टोटल, जिसको कि हिंदी में अरस्तु कहा जाता है। इसमें नाम में भी देखिए आप लोगों को कन्फ्यूज़न हो सकता है, तो आप लोग के पास जब question पेपर आएगा तो उसमें आप बड़े ध्यान से देखिएगा कि आपको इंग्लिश में क्या शो कर रहा है, हिंदी में क्या शो कर रहा है। अरस्तु ही एरिस्टोटल हैं, ठीक है, उनको इंग्लिश में कहा जा रहा है, वो नाम जैसे हमारा इंडिया और भारत है वो वाली कंडीशन है यहाँ पे। तो according to Aristotle two people have mutual respect for one another, this type of friendship is called. अगर अरस्तु के हिसाब से देखिए, इसमें ये बात आपको खास ध्यान देनी है कि ये जो एग्जाम्पल, इसमें जो पॉइंट्स दिए गए हैं ये अरस्तु के हिसाब से फिट बैठने चाहिए, इसमें आपका अपना दिमाग नहीं चलेगा क्योंकि इसमें नाम दे दिया है। जहाँ पे किसी पर्टिकुलर पर्सन का नाम नहीं दिया है, किसी जो विशेषज्ञ का नाम या जो इनको लिखने वाले होते हैं उनका नाम नहीं, अगर फिलोसोफर का नाम दिया है, तब फिर क्या करेंगे आप अपना जो उसमें आपको फील होता है कि सही आंसर है वो देना है। लेकिन अगर इसमें लिखा हुआ है कि अरस्तु के अनुसार दो व्यक्ति एक दूसरे के प्रति परस्पर सम्मान रखते हैं, इस तरह की दोस्ती को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों में क्या होता है कि एक दूसरे के प्रति एक रिस्पेक्ट की जो फीलिंग होती है वो होनी चाहिए। तो इसमें देखिए first is friendship of pleasure, friendship of good, friendship of utility और फ्रेंडशिप ऑफ इंटरेस्ट। कि भाई हमको इंटरेस्ट आ रहा है, लास्ट पॉइंट को मैं पढ़ रही हूँ कि हमको इंटरेस्ट आ रहा है तो हम जाएंगे, जिस दिन हमारा इंटरेस्ट खत्म हो गया <clears throat> हम नहीं जाएंगे। जैसे मान लेते हैं कि मेरे फ्रेंड ने जो है कोई गाड़ी खरीद ली, मैं लास्ट पॉइंट से शुरू कर रही हूँ, मेरे फ्रेंड ने कोई गाड़ी खरीद ली और मुझे गाड़ी सीखनी है, तो मैं उससे फ्रेंडशिप कुछ दिन की रख लूँगी कि चलो भाई मैं चलो अच्छा है इंटरेस्ट भी आ रहा है मुझे, गाड़ी भी मैं चलो सीख लेती हूँ, अच्छा हो जाएगा मेरा सीखना हो जाएगा। और फिर उसके बाद जब गाड़ी मैंने सीख ली, उसके बाद फिर दोस्ती चल रही है, बस काम चलाओ चल रही है, लेकिन वैसी गाड़ी दोस्ती नहीं चल रही। तो मेरा इंटरेस्ट था उस समय तो मैंने दोस्ती रखी। उसके बाद थर्ड पॉइंट मैं नीचे से शुरू कर रही हूँ। थर्ड पॉइंट जो है वो फ्रेंडशिप ऑफ यूटिलिटी, ये भी उसी तरह का है कि आपको अगर ज़रूरत पड़ती है तो आप जाते हैं उसके पास कि भाई मुझे थोड़ा पैसों की ज़रूरत है, तो मैंने दोस्ती अपनी निभा ली, मुझे पैसों की ज़रूरत ख़त्म हो गई तो फिर मैंने अरे छोड़ो कहीं वो मेरे से पैसा ना मांग ले, ये टेंशन से फिर उससे दोस्ती नहीं कर रहे हैं।
फ्रेंडशिप ऑफ गुड मतलब क्या होता है, एक लॉयल्टी के साथ, सच्चे मन से एक अच्छी दोस्ती, जिसमें कि कोई लेन देन की आशा नहीं, बल्कि एक मित्र भाव होता है। उसको मित्र भाव, जो अच्छा मित्र भाव है उसको बोलते हैं फ्रेंडशिप ऑफ गुड, एक अच्छे भावना वाली दोस्ती। और एक होता है फ्रेंडशिप ऑफ प्लेजर की मतलब भाई मैं अकेली हूँ, एक दोस्त कोई मिल गया है, थोड़े गप्पे शप्पे मार लिए, जाके बाहर थोड़ा हम चौपाटी पे घूम आए, थोड़ा एंजॉय कर लिया, अच्छा लग गया, खुशी की दोस्ती, सिर्फ प्लेजर के लिए हमने दोस्ती की है। तो ये जो पॉइंट्स है इसको बड़ा ध्यान से आपको देखना है, थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला है, बट इसमें आपको चुनना है किसका, अरस्तु के हिसाब से, ठीक है। इसमें अरस्तु के हिसाब से जो है वो, अच्छा आंसर किसने किसने दिया, सिर्फ दो ही लोग आंसर दे रहे हैं, ये बड़ा मुश्किल है कि आप लोग दो ही लोग आंसर दे रहे हैं। पूजा जी ने सी आंसर किया है फ्रेंडशिप ऑफ यूटिलिटी, और प्रियंका जी ने बी आंसर किया है फ्रेंडशिप ऑफ गुड। तो यहाँ पे जीत जाती हैं प्रियंका जी, क्योंकि आपने बी आंसर दिया है, और आंसर बी जो है वही क्या है हमारे इस question का राइट आंसर है, क्योंकि इसमें स्पेशली क्या बताया जा रहा है, जो अरस्तु के हिसाब से आपको बताना है। तो उन्होंने जो थ्योरी लिखी है उस हिसाब से जो फ्रेंडशिप है वो उसमें लॉयल्टी को सबसे ज़्यादा दिया जा रहा है महत्व, कि हम एक क्या सच्चे दोस्त हैं, अच्छे दोस्त हैं, हम भरोसेमंद हैं, क्या हम हर परिस्थिति में अपने दोस्त का साथ देंगे, कभी उसका साथ तो नहीं छोड़ेंगे। तो ये दोस्ती होती है फ्रेंडशिप ऑफ गुड, एक अच्छी दोस्ती, ठीक है। तो right answer is friendship of good. यहाँ तक आपको आई थिंक क्लियर हो चुका होगा। किसी को अगर कुछ पूछना है तो वो इसमें आप ये याद रखिएगा कि अरस्तु के हिसाब से जो है वो ये फ्रेंडशिप ऑफ गुड है, इसको आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अगर कहीं नाम मेंशन है तो उसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड पे। अब आप इसको देखिए, इसमें किसी का नाम नहीं है कि भाई इसके हिसाब से आपको देखना है, इसको आपको खुद जो मैंने डेवलपमेंट ऑफ चाइल्ड बताया था स्पोर्ट्स एंड गेम्स के थ्रू किस तरह से बच्चों का डेवलपमेंट होता है उसके बारे में question है कि sports and games help in development of child, खेल और बच्चे के विकास में मदद करते हैं। कैसे मदद करते हैं? उनकी इम्यूनिटी डेवलप करते हैं, फिजिकल ग्रोथ डेवलप करते हैं, मेंटल ग्रोथ डेवलप करते हैं, या ऑल ऑफ दीज, उनकी जो बीमारियों से लड़ने की जो ताकत होती है उसको बढ़ाते हैं। भौतिक रूप से मतलब शारीरिक रूप से भी कहा जा सकता है वो अच्छे होते हैं, मानसिक रूप से वो अच्छे होते हैं, या ये सभी। प्रियंका जी ने कहा है कि मैम मैंने प्रीवियस क्लासेस तो अटेंड नहीं की, आज सेकंड ही वॉच कर रही हूँ, बट राइट है आंसर आपका, टेंशन की कोई बात नहीं है, लेकिन अगर प्रीवियस कर लेंगे तो और अच्छा हो जाएगा क्योंकि उसमें और मैंने डिटेल में बताया है, ठीक है। एक प्रियंका कुमारी जी भी ज्वाइन कर ली हैं, वेरी गुड। प्रियंका नाम वाले लग रहा है थोड़े एक्टिव ज़्यादा हैं क्या? तो एक प्रियंका हमारे साथ थी, एक प्रियंका कुमारी जी ऐड हो गई हैं, गुड, वेरी गुड।
और कल मुझसे आ, मतलब सॉरी सेट सैटरडे को मुझसे पूछा था किसी ने कि exam का पैटर्न कैसा होगा, तो वो मैंने टेलीग्राम पे डाल दिया था और नीचे एक वॉइस मैसेज भी आपको दे दिया था, उसके अकॉर्डिंग आपको समझ में आ गया होगा I think, तो कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी। उसमें PGT, sorry PRT and TGT के लिए जो आप exam देते हैं उसमें सारा मेंशन था। तो जो फिलअप फॉर्म के साथ जुड़ चुके हैं अच्छी बात है, वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी जल्दी ज्वाइन कर लेंगे, तो आपको जो डेली का रहेगा कुछ भी आपको इन्फॉर्मेशन वो वहाँ मिल जाएगा। ठीक है, आप उसमें question उसमें भी कर सकते हैं। लाइव अगर आप अटेंड नहीं कर पा रहे हैं किसी कारण से, आपको कुछ पूछना है तो आप टेलीग्राम में भी मुझे अपने जो भी क्वेरी रहेगी वहाँ पूछ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, वहाँ भी आपको मैं आंसर कर दूँगी। तो ये जो है इसमें आंसर आया है अवनी जी का डी, प्रियंका कुमारी जी का डी, प्रियंका जी का डी, लालती गोन जी। हाँ, आप बाकी क्लास लालती जी अटेंड करती हैं, मैं देखती हूँ कि आप हिंदी की अटेंड करती हैं, आप इंग्लिश की भी अटेंड करती हैं। आज फर्स्ट टाइम आपने अपना यहाँ पे दिया है आंसर। लालती जी थोड़ा कंफ्यूज हैं, पहले उन्होंने बी लिखा है फिर डी लिखा है। <clears throat> तो इसमें जो है आ, ये आप बड़े ध्यान से इसको समझ लीजिए कि जो बच्चे का ग्रोथ है खेल के माध्यम से, अगर उसका ग्रोथ हम देखते हैं स्पोर्ट्स एंड गेम्स के माध्यम से, तो वो ऑल ऑफ these इसमें जो है हमारा राइट आंसर होगा, क्योंकि खेल एक ऐसी चीज़ है जो हमारी इम्यूनिटी को भी बढ़ाती है, फिजिकल स्ट्रेंथ को भी बढ़ाती है और मेंटल ग्रोथ तो हमारा करती ही करती है। क्योंकि और एक तरीका मैं आप लोगों को बता रही हूँ, इस टाइप के जब question आपके सामने आएँगे जिसमें ऑल ऑफ these लिखा हुआ है तो बहुत ज़्यादा संभावना बन जाती है कि आपका आंसर डी ही होगा। अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं, मान लीजिए कोई ऐसे ऑप्शंस आ गए जिसमें आप चूज़ नहीं कर पा रहे हैं कि अब फर्स्ट सेकंड थर्ड होगा या ऑल ऑफ these होगा, तो अगर ऑल ऑफ these लिखा हुआ है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं ऑल ऑफ these के राइट होने के। ये मैं थोड़ा सा आपको गेसिंग वाला फॉर्मूला बता रही हूँ, कभी-कभी करना पड़ता है हमको exam में कि थोड़ा बहुत गेसिंग भी करना पड़ता है। तो अगर आप exam दे रहे हैं और आपके सामने ऐसे ऑप्शंस आते हैं तो आप इसमें ऑल ऑफ these में राइट कर सकते हैं। <clears throat> जहाँ आपको कंफ्यूजन हो रहा है कि फर्स्ट सेकंड थर्ड में से कौन सा सही होगा और ऑप्शन में आपके पास फोर्थ ऑप्शन दिया है कि ऑल ऑफ these, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं कि ऑल ऑफ these, तो ये राइट आंसर है। मंजय माही जी, इतने देर से आप चुपचाप बैठे थे, हाँ अभी आप आए हैं क्लास में, और अगर अभी आए हैं तो आप लेट आए हैं, और वो भी करीब करीब 25 मिनट्स आप लेट हैं, तो जल्दी आइए क्लास में। मैं बिल्कुल छः बजे ऑलमोस्ट मैं रेगुलर चालू कर देती हूँ क्लास, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
और आगे हम आ जाते हैं सिक्स जो हमारा question है, which one of the following statement is incorrect regarding work and play. ये इनकरेक्ट है, देखिए इसको भी बड़े ध्यान से पढ़िए क्या लिखा हुआ है कि ये इनकरेक्ट है वर्क एंड प्ले के लिए, ठीक है। It improve learning capacity in child, ये इम्प्रूव करता है मतलब सीखने की क्षमता में सुधार करता है। It arouses curiosity in child, ये बच्चे में जिज्ञासा को जगाता है, जानने की इच्छा को कहा जाता है जिज्ञासा। Leads to development of physically healthy child, शारीरिक रूप से स्वस्थ बच्चे के विकास की ओर ले जाता है। और चाइल्ड कैन बी स्टबर्न, मतलब बच्चा जिद्दी हो सकता है। ये बहुत इजी आंसर इसका होगा, बहुत ही आसान है इसका आंसर कि बच्चा जो है वो कैसा हो सकता है, जिद्दी हो सकता है। अब बताइए कि खेल अगर वो खेल रहा है या कोई चीज़ सीख रहा है तो इससे जिद्दी होने का क्या रिलेशन है? कोई रिलेशन है क्या? बिल्कुल भी कोई रिलेशन नहीं है। तो सीधे सीधे इसका आंसर आप बहुत क्लियरली जान सकते हैं कि the right answer is fourth number, बच्चा जिद्दी हो सकता है। Child can be become stubborn, मतलब बच्चा uh, किसी तरह का जिद करेगा। देखिए पहला पॉइंट बिल्कुल सही है कि अगर वो खेल खेलता है तो बच्चे में सीखने की क्षमता में सुधार होगा, बच्चे में जिज्ञासा जागेगी, वो नई नई चीज़ें सीखेगा और शारीरिक रूप से तो वो अच्छा होगा ही, उसके हेल्दी वो होना ही होना है, मेंटली हो या फिजिकली। तो ये बहुत इसका राइट आंसर जो है ये होगा fourth number. Priyanka Kumari ji answer C नहीं होगा, answer is fourth number D, ठीक है। लालती जी का आंसर सही है और मंजय जी का भी आंसर सही था, प्रियंका मौर्य जी का भी सही है, सब सही आपने दिया, पूजा जी ने भी सही दिया आंसर, तो ठीक है। तो ये आंसर आप लोग इसको करेक्ट कर लेंगे, गलती हो गई कोई बात नहीं है, इसको समझ लेंगे और करेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये इस टाइप के जो है आपके पेडागॉजिकल question आएँगे। अभी तक मैं आप लोगों को लेसन पढ़ा रही थी बट पेडागॉजी के बारे में आप समझ नहीं पा रहे थे कि किस तरह के क्वेश्चंस आएँगे, तो इसी तरह के क्वेश्चंस आएँगे, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं। Which one of the statement given below in incorrect about play, ये भी प्ले के बारे में इनकरेक्ट है कि अगर हम बच्चा कोई खेलता है तो कौन सी जो पॉइंट है वो सही नहीं है, वो आपको बतानी है। It teaches language skill and social relationship, यह भाषा कौशल और सामाजिक संबंध सिखाता है। तो ये अ, अगर हम बच्चे को खेलने छोड़ते हैं तो वो बहुत सारी चीज़ें जो है वो सीखता है। भाषा कौशल, जैसे एक छोटा बच्चा है वो उसको हम जब घर से बाहर दूसरे बच्चों के साथ खेलने भेजते हैं तो वो क्या करता है, बहुत सारी नई नई चीज़ें सीख के आता है कि आज मैं खेला तो वो बच्चे ने मुझे बॉल मारना सिखाया, इस तरह से मारा जाता है, उसने मुझे बताया कि बैट कैसे पकड़ते हैं। तो ये चीज़ें वो सीखता है। साथ साथ वो क्या सीखता है, भाषा कौशल सीखता है, बहुत सारी नई बातें सीख के आता है, सेंटेंसेस बोलने लगता है। It is not good for the children who feel difficulty in adjustment with other child. यह उन बच्चों के लिए अच्छा नहीं है जो दूसरे बच्चों के साथ तालमेल बैठाने में कठिनाई महसूस करते हैं। और थर्ड वन है play help in building imagination power and developing thinking skill. Play जो है, खेलना जो है, कल्पना शक्ति के निर्माण में और सोच कौशल को विकसित करने में मदद करता है। और लास्ट पॉइंट है play activities are essential for healthy development of child. बच्चे के स्वस्थ विकास के लिए खेल गतिविधियाँ आवश्यक हैं। तो इसमें आंसर किया है पूजा जी ने, बी किया है, मंजय जी ने नंबर टू, यस। और आप लोग सभी जीत जाते हैं, फास्टर फिंगर फर्स्ट में सब जीत गए आप लोग, ठीक है। करोड़पति चल रहा है एक्चुअली आज, आज, आज हमारा करोड़पति चल रहा है ना, कौन बनेगा करोड़पति। तो आप सब करोड़पति बनने के उसमें बिल्कुल जुटे हुए हैं और सबने राइट आंसर किया है। तो यहाँ हमें पता चल जाता है कि जो हमारा पढ़ाना है वो सफल होता है जब आप सही आंसर करते हैं, और बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि देखिए इसमें यही है कि जो बच्चा है वो दूसरे के साथ तालमेल नहीं बिठा पा रहा है। क्यों नहीं बिठा पाएगा? जब वो खेलेगा तो वो तालमेल बिठाएगा ना। खेलना इसीलिए तो ज़रूरी है कि वो सामाजिक रूप से, मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से वो तीनों तरह से डेवलपमेंट उसको मिले। तो यही होता है खेल का मेन रीज़न। बच्चों को अलग से गेम्स का पीरियड भी इसीलिए दिया जाता है कि ये सारी डेवलपमेंट उसके उस एक पीरियड में हो जाए, वो लोगों से घुलना मिलना सीखता है, सब चीज़। तो ये जो बात हुई कि यह उन बच्चों के लिए अच्छा नहीं है जो दूसरे बच्चों के साथ तालमेल बिठाने में कठिनाई महसूस करते हैं, दैट इज़ रॉन्ग, ठीक है। तो ये वाला आपका आंसर जो है इसमें आप टिक करिएगा। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। Eighth question is family is a unit consisting of a mother, father and their two children. परिवार एक इकाई है जिसमें माता पिता और उसके दो बच्चे होते हैं। तो यह कथन देखिए, फैमिली इज अ यूनिट जिसमें मदर फादर होते हैं और उनके दो बच्चे होते हैं, ठीक है। तो the statement is incorrect because the statement should specify the children are biological. मतलब यह कथन गलत है क्योंकि कथन में यह निर्दिष्ट होना चाहिए कि बच्चे जैविक है, ये तो कोई बात नहीं होती है, ठीक है, ये तो बहुत ही अजीब है और <clears throat> ये इनकरेक्ट है। अब जो है इनकरेक्ट क्या लिखा है कि सेकंड नंबर है because there are many kids of families and one can not classify family as being of only one kind. गलत, क्योंकि परिवार कई प्रकार के हो सकते हैं और परिवार को केवल एक प्रकार के होने में इसका वर्गीकरण नहीं किया जा सकता। ये मैंने आप लोगों को जो क्लासिफिकेशन बताया था फैमिली का, उसमें ये क्लियर शो होता है कि फैमिली किसी भी तरह की हो सकती है, छोटी हो सकती है, बड़ी हो सकती है, है ना, किसी भी तरह की हो सकती है। और फिर लास्ट के दोनों भी करेक्ट बता रहा है कि करेक्ट है कि भाई सही है क्योंकि आदर्श परिवार का आकार है, और करेक्ट है क्योंकि ये सभी भारतीय परिवार ऐसे होते हैं, सभी भारतीय परिवार ऐसे नहीं होते हैं, बहुत तरह के होते हैं। तो इसमें सीधे सीधे आपका आंसर कौन सा हो जाता है, नंबर टू हो जाता है आंसर। और आप लोगों में से सबने सही दिया। पूजा रानी जी का थोड़ा आंसर इस बार गड़बड़ हो गया है, तो बाकी आपका सबका आंसर जो है वो सही है। पूजा रानी, आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए इसको कि देखिए परिवार जो है कई तरह के हो सकते हैं, कोई उसके लिए ऐसा निर्दिष्ट नहीं है, ऐसा कोई पर्टिकुलर नहीं है कि माता-पिता और उनके दो बच्चे होंगे तो ही वो परिवार होगा। माता-पिता और एक बच्चा होगा तो भी परिवार हो सकता है। हो सकता है कई परिवार में उनके दादा-दादी भी जुड़े हों तो वो भी एक परिवार हुआ जो कि जॉइंट फैमिली का स्वरूप है। तो इस तरह से परिवार का कोई एक निश्चित हम रूप नहीं ले सकते हैं, उसको कई भागों में क्लासीफाई किया जा सकता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और एक ये question आता है, इसको थोड़ा आप समझ लीजिए कि what is the basic unit of society. एक सोसाइटी, समाज में आप जब रहते हैं तो समाज में मूल इकाई क्या होती है, किस तरह से समाज को बांधा जाता है, कि एक समाज में कैसे जोड़ा जाता है लोगों को। तो वो हमेशा आप ध्यान दीजिएगा कि एक जब समाज है तो उस समाज में सिर्फ मेन, सिर्फ वुमेन, सिर्फ चिल्ड्रन नहीं होते। वो समाज कब बनता है? जब उसमें पूरी फैमिली आती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट question है और इसको बहुत अच्छे से आप समझ के रखिए कि एक जो सोसाइटी है, समाज जो है, उसमें परिवार को लिया जाता है, ना कि किसी एक पर्टिकुलर व्यक्ति को लिया जाएगा कि वो कोई आदमी है तो उसको ले रहे हैं, कोई औरत है तभी उसको लेंगे, बच्चे हैं तो ऐसा सिंगल सिंगल नहीं, बल्कि एक एक परिवार को लिया जाता है। तो इसमें जो आंसर होगा आपका ये हो जाएगा फैमिली, फोर्थ नंबर। ठीक है, तो ये फोर्थ नंबर इसका आंसर <clears throat> है और ये इंपॉर्टेंट है काफ़ी। ठीक है, इसको आप बड़ा ध्यान रखिएगा कि समाज की मूल इकाई परिवार के रूप में हम जानते हैं। परिवार ही जाकर के क्या होता है, समाज के साथ जुड़ता है, एक एक परिवार उसमें जुड़ता है और तब समाज का निर्माण होता है। आगे बढ़ते हैं। What should be connected with family education so as to enhance the result. पारिवारिक शिक्षा के साथ क्या जोड़ा जाना चाहिए ताकि परिणाम बढ़े, मतलब जो हमारा आउटपुट आए वो बहुत अच्छा आए। क्या जोड़ना चाहिए? इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जोड़नी चाहिए, administration, political power, human resources. थोड़ा सा ध्यान से समझिए, सोचिए और फिर आंसर करिए। कोई हड़बड़ी नहीं है, आराम से सोच समझ के आंसर आप लोग करिए। पारिवारिक शिक्षा के साथ क्या जोड़ा जाना चाहिए ताकि परिणाम बढ़े? सूचना और प्रौद्योगिकी, प्रशासन, राजनीतिक शक्ति, मानव संसाधन। पारिवारिक शिक्षा, शिक्षा की बात हो रही है यहाँ, बड़ा ध्यान से देखिए लिखा क्या है। पारिवारिक शिक्षा, शिक्षा की बात जहाँ आती है वहाँ प्रशासन का कोई काम नहीं अभी आ रहा है, राजनीति से भी कोई हमें मतलब नहीं है, और परिवार में मानव संसाधन हमारे पास ऑलरेडी हैं। तो ये तीनों जो हैं पॉइंट राइट नहीं होंगे। आपकी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अच्छी होनी चाहिए, तो पारिवारिक जो शिक्षा है उसमें आपकी क्या देखी जाएगी, जो टेक्नोलॉजी, इंफॉर्मेशन की टेक्नोलॉजी है, एक दूसरे से जो हमारे जुड़ने का जो है वो हमारा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है।
इसमें सरकार का कोई, प्रशासन का कोई रोल नहीं आएगा, क्योंकि पारिवारिक शिक्षा की बात हो रही है। तो जहाँ भी शिक्षा की बात आएगी, शिक्षा हमेशा हमेशा आप जोड़ेंगे टेक्नोलॉजी के साथ, ठीक है। तो शिक्षा जहाँ भी आ रही है वहाँ आपकी टेक्नोलॉजी जुड़ेगी, क्योंकि पारिवारिक शिक्षा की बात की जा रही है। एक परिवार है जहाँ हर व्यक्ति शिक्षित है, तो वो किस तरह से वो टेक्नोलॉजी जो उनकी है वो कैसी है, अच्छी है, तभी वो शिक्षित हैं, आगे बढ़ रहे हैं, इस चीज़ को देखना है। तो उनका परिणाम क्या होगा और अच्छा होगा, मतलब उनके रिजल्ट जो आएँगे वो अच्छे आएँगे, ये आपको देखना है। तो यहाँ पे जो है आपका आंसर जो हो जाएगा that is first one, information technology उनकी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। कि अगर परिवार में एक व्यक्ति शिक्षित है तो वो अगले को किस तरह से शिक्षित करेगा, उसको किस तरह से टेक्नोलॉजी में इन्फॉर्म इंफॉर्मेशन किस तरह से देगा कि आपको भी इस तरह से और आगे आना है। ये होता है एक पारिवारिक शिक्षा का महत्व। जैसे कई बार आपने देखा होगा कि एक फैमिली में आ, जो है, हाँ, एक फैमिली जो है उसमें आप देखेंगे कि एक डॉक्टर हैं जो हेड है वहाँ के फैमिली में, जो फादर हैं या फादर मदर दोनों डॉक्टर हैं, तो वो ज़्यादातर क्या करते हैं, इन्फॉर्मेशन इस तरह से फीड करते हैं बच्चों के दिमाग में कि वो मोस्टली जो बच्चे उनके होते हैं वो भी डॉक्टर मेडिकल फील्ड में ही जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी जो टेक्नोलॉजी है वो उसी तरह से चल रही है। उनको मालूम होता है कि आगे किस तरह से बच्चों को हमें ट्रीट करना है, कैसे उनका एजुकेशन होना चाहिए, क्या देना है उनको। तो ये भी चीज़ मैटर करती है। हाँ, प्रशासन होता है, लेकिन ये प्रशासन जो है बात की जा रही है आपके गवर्नमेंट प्रशासन की बात की जा रही है, ये फैमिली में प्रशासन की बात नहीं की जा रही, उसमें अनुशासन आ जाएगा आपका, ठीक है। तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मतलब सूचना और प्रौद्योगिकी, कि हम क्या इन्फॉर्मेशन उसको दे रहे हैं, परिवार में कैसे आगे बढ़ना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट question की तरफ। Individualistic family pattern is fastly increase because of the following. किस किस कारण से ऐसा हो रहा है कि जो एकल परिवार हैं, इंडिविजुअल जो रहने वाली फैमिली है, एकल परिवार, उसका पैटर्न जो है वो इंक्रीज हो रहा है। आजकल लोगों को आप देखेंगे कि वो ज़्यादातर क्या करते हैं, बहुत छोटे परिवारों में रह रहे हैं। मैंने इसको जब आप लोगों को चैप्टर पढ़ाया था तो भी बताया था इसके बारे में कि वेस्टर्नाइजेशन मतलब पश्चिमीकरण, मतलब बाहर के हम देशों को देखते हैं जो इंडिया के बाहर के हैं, आउट ऑफ इंडिया, वहाँ के लोगों को देखते हैं कि वो बिल्कुल उन्मुक्त हैं, हर चीज़ में बिल्कुल आज़ाद हैं, उनको किसी फैमिली को देखना नहीं पड़ रहा है। ये एक बात हो गई। दूसरी बात हो गई imagination of free life style, अपने हिसाब से जैसा चाहें वैसे मुक्त जीवन शैली की कल्पना। थर्ड, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, मतलब जनसंख्या विस्फोट, बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन, तो ये सब चीज़ें हैं। और लास्ट जो ऑप्शन है उसमें दोनों को सही कहा गया है कि वन और टू दोनों सही हैं। तो क्या कारण है इसका, बड़े ध्यान से देखिए, जल्दीबाजी मत करिए और आंसर आराम से सोच समझ के दीजिए कि क्या question में पूछा गया है। निम्नलिखित के कारण व्यक्तिवादी परिवार पैटर्न तेजी से बढ़ रहा है। क्या कारण है कि लोग जो हैं वो न्यूक्लियर फैमिली को ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहे हैं, उस न्यूक्लियर फैमिली को वो चाहते हैं, वैसा जीवन जी रहे हैं, क्या कारण है?
मैंने आप लोगों को बताया था कि लोग अकेले रहना आजकल ज़्यादा पसंद करते हैं, पूरे परिवार को लेना नहीं चाहते हैं। क्यों? क्योंकि वो चाहते हैं कि हम मुक्त रहें, हमको किसी को कोई रिपोर्टिंग ना करनी पड़े, हम अपने हिसाब से जो करना है करें। और फिर बाहर के देशों को भी हम देखते हैं कि अरे वो तो कितने फ्री हैं, उनको कोई झंझट नहीं है, अपने हिसाब से जाना आना कर रहे हैं। तो देखिए ये दो कारण जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो इंसान के दिमाग को डाइवर्ट कर रहा है। तो इसका जो राइट आंसर है, लालती जी ने दिया है डी आंसर दिया है लालती जी, जो बिल्कुल राइट है। प्रियंका जी सी आंसर नहीं होगा, जनसंख्या से इसका कोई लेना देना नहीं है। जनसंख्या ज़्यादा कम से इसका लेना देना नहीं है, ये लोगों की मेंटली जो एक उनका थिंकिंग जो है वो इसी तरह का है कि वो मुक्त जीवन शैली जीना चाहते हैं, वो अकेले अपने हिसाब से जीना चाहते हैं और वेस्टर्न लोगों को देखते हैं, पश्चिमीकरण कर रहे हैं कि अरे वो देखिए अपने एकदम परिवार में हैं, अपने अलग रह रहे हैं, मज़े कर रहे हैं, वो चीज़ें इनके दिमाग में आजकल लोगों के दिमाग में चलने लगी। अब कोई भी जॉइंट फैमिली में वो बंधन में नहीं रहना चाहता है, उनके हिसाब से, किसी और के हिसाब से कोई नहीं चलना चाहता। टॉलरेंस जो है अब लोगों में ख़त्म होती जा रही है। तो इसका जो आंसर है नंबर फोर होगा कि बोथ वन एंड टू, इसका राइट आंसर होगा कि वेस्टर्नाइजेशन और imagination of free life style. क्योंकि जो लोग जॉइंट में रहते हैं वो कई बार उनकी सोच ऐसी हो जाती है कि हम तो कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं, और कई बार बड़ों की तरफ से मनाही भी होती है, और उनके मतलब घर में इतना कई बार कलह क्लेश भी होता है कि वो कहीं अपने हिसाब से कुछ नहीं कर पाते हैं। तो बाहर कभी अगर फैमिली में होता है कि बाहर जाके कभी डिनर करना है तो वो भी पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि इतने लोग होते हैं, सबकी अपनी अपनी प्रॉब्लम, किसी की शुगर बढ़ी हुई है, किसी को बाहर का खाना ये पसंद नहीं है, किसी को वो पसंद नहीं है, तो ये मतलब हर कोई टॉलरेट नहीं कर पाता है। तो हर कोई चाहता है कि हम एक फ्री लाइफ स्टाइल जिएं, तो ये एक रीज़न होता है। तो इसमें ये दोनों ही सही होंगे कि वेस्टर्नाइजेशन और imagination of free life style, both is right. ठीक है, तो वन और टू इसमें दोनों हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके साथ कुछ जुड़ी हुई चीज़ें हैं जो मैं आज आप लोग को क्लियर कर दूंगी। Mayank tells his friend that his family is headed by his mother. Mayank जो है अपने दोस्त से कहता है कि उसके परिवार की जो मुखिया है उसकी माँ है, हालांकि उसके फादर जो हैं वो जीवित हैं। Through sorry though his father is alive, उसके पिताजी जो हैं वो जीवित हैं। And they are residing at his mother's ancestral house, वो अपने माँ के पुश्तैनी घर में रह रहे हैं, मतलब माँ के जो पूर्वज हैं उनके घर में रह रहे हैं। His family is an example of, उनकी जो फैमिली है वो किस तरह के फैमिली के एग्जाम्पल में आती है। मैंने आप लोगों को जब फैमिली का बताया था तो मैंने आप लोगों को बताया कि उसमें कुछ चीज़ें मुझे मिसिंग लगी जो मैंने इसमें ऐड कर ली हैं। ठीक है, तो इसी तरह से हम जब आगे भी question आंसर करेंगे तो हमें लगेगा कि लेसन में अगर कोई चीज़ मिसिंग है तो वो मैं ऐड करती जाऊंगी, तो उसके लिए भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें जो है आंसर तो आ गया है, वेरी गुड। प्रियंका जी का बिल्कुल राइट आंसर है, पूजा जी का भी राइट आंसर है, राइट आंसर इज बी, मतलब सेकंड आंसर जो है आपका ये सही है। मैट्रीलोकल फैमिली, और इसमें फर्स्ट जो है वो है <clears throat> पेट्रीलोकल फैमिली है, वो थोड़ा मिसिंग हो गया वहाँ पे, ओनली फैमिली लिखा गया है। पितृस्थानीय परिवार, मैट्रीलोकल फैमिली मतलब मातृस्थानीय परिवार, कंजुगल फैमिली मतलब वैवाहिक परिवार जहाँ फिर सिर्फ जोड़े होते हैं, शादी के, शादी किए हुए हस्बैंड वाइफ बस हैं इस तरह के। और कंसेंजीनियस फैमिली मतलब सजातीय परिवार, मतलब एक ही खून के रिश्ते जिसमें हों, है ना, वो होते हैं। तो इसके बारे में आगे मैं आप लोग को थोड़ा डिटेल में बता देती हूँ कि ये किस तरह से माँ के जो परिवार में रह रहे हैं, मतलब जो बच्चे होंगे वो कहाँ रह रहे हैं, नानी के घर में रह रहे हैं। जैसे हम लोग अगर अपने परिवार को नॉर्मली देखते हैं तो हम ये देखते हैं कि एक परिवार जो है उसका अपना असली घर जो होता है उसकी दादी का घर होता है, ये कहा जाता है। क्योंकि एक जो मदर है वो शादी होकर के जाती है दूसरे फैमिली में और उस फैमिली को वो अपना मान के जीवन वहीं बिताती है, तो उसकी जो दादी का जो घर होगा उन बच्चों का, उसके जो होने वाले बच्चे हैं, वही उसका एक अपना घर माना जाता है, क्योंकि वो उसका ससुराल हुआ उस लेडी का। लेकिन अगर वो लेडी ससुराल में ना रह करके अपने मायके रहती है, अपने माता पिता के घर पे या पुश्तैनी जो माता का घर या पिता का घर है उसमें रह रही है और खुद ही उस घर को लीड कर रही है, अगर उस घर की मुखिया है, तो वो मैट्रीलोकल मातृस्थानीय परिवार हो जाएगा। इसके बारे में थोड़ा सा मैं आप लोगों को डिटेल बता देती हूँ। देखिए, न्यूक्लियर एंड जॉइंट फैमिली तो हमने पढ़ ही लिया था, मैट्रीलोकल फैमिली को थोड़ा सा क्लियर कर देती हूँ आपको। It is a family where the mother head, mother जो है मुखिया होती हैं, and in this type of family couples live with the near of females family after the marriage, मतलब शादी के बाद जो फीमेल होती हैं उनके परिवार के साथ वो रहने लगते हैं। और पेट्रीलोकल फैमिली में क्या होगा, जो नॉर्मली होता है, क्या होता है कि एक फैमिली में जो है a family where father heads, father जो है वो हेड होते हैं फैमिली के, and in this type of family couples live with और near the males family after the marriage, मतलब जो मेल है कपल में उसके फैमिली के साथ वो परिवार रहने लग जाता है। ठीक है, कंसेंजीनियस फैमिली जो होता है उसमें क्या होता है, सजातीय मतलब एक ही ब्लड से रिलेटेड होंगे, उसमें ज़रूरी नहीं है कि माता पिता हों ही। कई बार ये होता है कि माता पिता किसी कारणवश गुजर चुके हैं, तो दादा दादी हैं परिवार में, और वो जो माता पिता गुजर चुके हैं उनके कुछ बच्चे हैं, संतान उनकी है, तो दादा दादी के साथ वो पोता पोती रह रहे हैं। तो यहाँ पे एक आप देखेंगे कि कॉन्सेप्ट अजीब सा है कि माँ बाप हैं ही नहीं, जो माता पिता रहते हैं वो हैं ही नहीं इसमें, दादा दादी हैं उनके पोता पोती हैं। तो ये क्या हुए, एक ही परिवार के, एक ही ब्लड के, सब सेम ब्लड वाले हुए। It means this kind of family individual, ये कुछ अलग हुई है ना, लेकिन जॉइंट फैमिली ही कहलाएगी। एक तरह से देखा जाए तो जॉइंट फैमिली में ही थोड़ा सा ये क्या हो गया है, कैटेगराइजेशन हो गया है।
ठीक है, तो वो अपने एंसेस्टर्स के साथ रहती है जो उनके पूर्वज हैं। कई कई फैमिली में तो देखा गया है कि मतलब दादा परदादा भी आज तक जिंदा हैं, तो उन फैमिली में भी ऐसा रहता है कि वो परदादा हैं लेकिन हो सकता है माता या पिता कोई गुजर चुके हैं, तो वो बच्चे जो हैं अपने दादा परदादा लोग के साथ भी रह रहे हैं। तो ये जो हुई, ये इस तरह के सजातीय परिवार के एग्जाम्पल में आ जाते हैं। ठीक है, तो I think आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। मुझे लगा तो मैंने इसको जोड़ लिया था। यही हिंदी में सेम है और भी इसमें कुछ अंतर नहीं है, हिंदी में भी मैंने इसमें रख लिया है। अगर आप लिखना चाहते हैं तो हिंदी में भी आप, अ, बाद में वीडियोस को पॉज कर करके आप लिख सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं। वैसे notes में मैं ऐड कर दूंगी ये। आगे पहुंचते हैं हम 13 में। Which condition will lead to best mental development of child. कौन सी ऐसी कंडीशन होती है, ऐसा कौन सा आ, सही स्थिति होती है जिसमें कि बच्चे का सर्वोत्तम मानसिक विकास होगा, बहुत अच्छा, सबसे अच्छा। तो first point is scolding a child always for his mistake. हमेशा बच्चे को डांटते रहो, तुमने ये गलती करी, तुमने वो गलती करी, तुम्हारा ये सही नहीं, तुम्हारा वो सही नहीं। तो इसमें क्या होगा, बच्चे का डेवलपमेंट होगा क्या? कभी नहीं होगा। बच्चा बिल्कुल चिढ़ जाएगा कि बस मम्मी पापा को मेरी गलती ढूंढनी होती है। तो ये नहीं होना चाहिए। सेकेंड है providing a child always stressful and tense situation at home at the child is aware of problem. मतलब एक बच्चे को एक तनावपूर्ण माहौल देना कि बच्चा जो है उसको हमेशा एक टेंशन सा बना रहे, प्रॉब्लम में ही वो रहे। कि कई फैमिली में देखा गया है कि पेरेंट्स क्या करते हैं, आ, बोलते हैं कि भाई पड़ोस वाले जो हैं भाई साहब, उनका बच्चा तो आईएएस बन गया और तुम बस बैठे रहो ऐसे ही, तुमसे कुछ नहीं होने वाला। तो हमेशा क्या हो गया, घर का माहौल कैसा बन गया, एक टेंशन वाला बन गया। बच्चा टेंशन में ही है कि मैं तो आई आईएएस नहीं बन पा रहा हूँ। तो कई बार ऐसे जब कंडीशन होती है तो बच्चा और भी ज़्यादा पीछे होने लगता है, डेवलप नहीं कर पाता है। ये सब आपका पेडागॉजिकल question है, इस चीज़ को बड़ा ध्यान दीजिएगा। ये कंटेंट आपका नहीं है, ये पेडागॉजी। मैंने आपको बताया था कि EVS में 15 मार्क्स के आपके कंटेंट आएंगे और 15 मार्क्स के आपके पेडागॉजी, पेडागॉजी आपकी इसी तरह से पूछी जाएगी। तो ये हो गया कि बच्चे को तनावपूर्ण माहौल देना। Third one is provide a condition at home where child can share his thoughts with parents और elder without any fear and hesitation. This through this thought can be anything serious और सिली। घर पर ऐसी स्थिति प्रदान करें जहाँ बच्चा बिना किसी, बिना किसी डर के, किसी भी झिझक के माता पिता या बड़ों के साथ अपने विचार को साझा कर सके, बांट सके। विचार कुछ भी हो सकता है, कभी-कभी बहुत सीरियस मैटर भी हो सकता है और कभी-कभी बहुत आपको हंसी भी आएगी सुन के, बच्चे ऐसी ऐसी बातें बताते हैं। तो ये चीज़ें भी रहती, कभी-कभी ऐसे ऐसे मूर्खतापूर्ण वो, अ, मतलब बताएंगे कि हमने मम्मी ऐसा कर दिया, हमने, अ, इस तरह से कर दिया, बहुत आपको हंसी भी आएगी सुन के, लेकिन वो भी होना ज़रूरी है, वो फन भी होना ज़रूरी है। तो देखिए ये कितना अच्छा आप लोग को लग रहा है पॉइंट सुनने और देखने में कितना अच्छा है कि घर पे ऐसी स्थिति प्रदान करें जब बना बच्चा जो है किसी भी डर के बिना, कोई भी झिझक के बिना माता पिता को अपनी हर बात शेयर कर सकता है। तो ये आपका थर्ड पॉइंट हो गया। और लास्ट पॉइंट है family where there is deep sense of patriarchy and elder members are not easily approachable due to fear और due to lack of communication. जहाँ एक पितृसत्ता की गहरी भावना रहती है और बच्चे डर के मारे ही अपने एल्डर से कुछ नहीं कह पाते। वो लोग इतना डरते हैं कि वो कोई भी चीज़, अपनी कोई भी बात को शेयर नहीं कर पाते। तो जैसा ये लास्ट वाला जो बताया गया है, यहाँ पे बच्चे के बिगड़ने की सबसे ज़्यादा संभावना होती है, क्योंकि वो बच्चा अगर घर पे शेयरिंग नहीं कर पाता है तो वो बाहर जाके शेयर करेगा उस चीज़ को। और अगर उसके फ्रेंड्स अच्छे हैं, बाय लक अगर उसके फ्रेंड्स अच्छे हैं, तब तो वो उसको अच्छे सजेशंस देंगे, और अगर फ्रेंड्स अच्छे नहीं हैं तो वो उसको गलत सजेशन देंगे और बच्चा गलत राह पर चल पड़ेगा। तो ज़्यादातर इस तरह की जो फैमिली होती है, बच्चे बिगड़ने के चांसेस बहुत होते हैं, क्योंकि जो बच्चा होता है उसके दोस्त भी उसी तरह के, उसी एज के होते हैं। खासकर टीनेज में, टीनेज में जो है बच्चों को बिगड़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। अगर हम बच्चों के साथ एक फ्रेंडली बिहेवियर नहीं रखते हैं फैमिली में, तो बच्चा जो है आपको अपनी कोई भी बात शेयर नहीं करेगा, छुपाएगा हर बात और कई बार गलत डिसीजन बिना बताए ले लेगा। तो इसमें जो आपका थर्ड है answer, that is right answer, कि उनको ऐसा माहौल प्रदान करें, उसको ऐसे ही माहौल स्थिति दें कि बच्चा आपसे हर चीज़ शेयर कर सकता है। और सभी ने बिल्कुल राइट आंसर दिया है। और बस आप लोग के पेपर तो क्लियर होने के बहुत चांसेस दिख रहे हैं। इसी तरह से रेगुलर जुड़े रहिए और क्लासेस अटेंड करते रहिए। मैंने अभी इसमें और बहुत सारे क्वेश्चंस रखे थे, बट लग रहा है कि आज समय की कमी के कारण कंप्लीट नहीं हो पाएंगे, तो हम कंटिन्यू करेंगे क्ला, क्लास कल, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। तो आज हमारी जो क्लास है, हम एक question और ले लेते हैं, फोर्टीन question तक कर लेते हैं, और क्योंकि फिर बहुत लंबी हो जाएगी आज की क्लास और सभी को घर में भी बहुत काम होंगे नवरात्रों में, तो एक लास्ट question और ले लेते हैं और फिर जो बचे हुए question हैं उसको हम नेक्स्ट डे के लिए रखते हैं और कल आप लोगों को आगे के क्वेश्चंस में कराऊंगी। तो फोर्टीन question हम लेते हैं, that is the last question. Last है कि which one of the following statement regarding family is incorrect. ये फैमिली के लिए इनकरेक्ट है, परिवार के संबंध में ये कथन गलत है। इस चीज़ को बड़ा देखिएगा कि वहाँ करेक्ट लिखा है कि इनकरेक्ट लिखा है, कई बार हम हड़बड़ी में गलत कराते हैं ये चीज़ें, ठीक है। Family is the basic unit of society, ये तो मैंने पहले ही आपको बताया था कि ये बेसिक यूनिट है, है ना, एक मूल इकाई है। परिवार को हम तभी जोड़ते हैं सोसाइटी से, तो वो परिवार, ये तो पहला पॉइंट बिल्कुल सच है, सही है। Family is the first place where child being to learn and receive early education. परिवार वो पहला स्थान होता है जहां एक बच्चा जो है वो क्या सीखता है, प्रारंभिक शिक्षा लेता है कि कैसे बिहेव करना है, उठना बैठना, बातें कैसे करना है। ये family is mini society for child and here child learn about socialization by observation. परिवार बच्चों के लिए एक छोटा समाज है और यहाँ बच्चे अवलोकन द्वारा समाजीकरण के बारे में सीखते हैं। और last one is family may be bound bound by force and it may exist without love and respect. परिवार बल से बंधा हो सकता है और प्रेम और सम्मान के बिना भी अस्तित्व में हो सकता है। ये तो कोई बात नहीं हुई, बहुत गलत बात है ये। एक परिवार में अगर प्रेम नहीं है, सम्मान नहीं है, तो वो परिवार ही नहीं है। परिवार में तो हमको क्या होता है, हम कहीं बाहर से जब घर वापस आते हैं, कहीं हम बाहर रह रहे हैं, अगर कभी बच्चा हॉस्टल में रह रहा है और वो घर आना नहीं चाहता है, इसका सीधा मतलब है कि उसको घर में अच्छा नहीं लग रहा है, मतलब कोई कारण है, कहीं ना कहीं उसको स्ट्रेस है घर पे। और कुछ बच्चे होते हैं जो घर आना चाहते हैं, तो ये आने की चाहत उनमें होनी चाहिए। तो परिवार जो है वो बल से बंधा हुआ कभी भी नहीं होना चाहिए। तो दिस स्टेटमेंट इज रॉन्ग, ये स्टेटमेंट जो है वो क्या हो गया, बिल्कुल रॉन्ग है कि फैमिली जो है वो किसी तरह से बाउंडेशन में बंधा हुआ हो। तो ये वाला जो है आपका इसमें बिल्कुल ही गलत कथन है, जो इसमें ऑप्शन में फोर्थ नंबर है और this is the right answer. ठीक है, क्योंकि क्या पूछा है कि आपको गलत कथन चुनना है। तो परिवार बल से बंधा हो सकता है और प्रेम और सम्मान के बिना भी अस्तित्व में आ सकता है। तो यहाँ तक आई थिंक आप सभी को क्लियर हो चुका होगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चंस हैं हम कल देखते हैं, कल की क्लास में कंटिन्यू करेंगे। और आप लोगों को अगर किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत आती है तो वो आप टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन करें, बहुत ईजी हो, कोई आपके खर्च नहीं होने वाले हैं पैसे इसमें, बिल्कुल ईजीली आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो आपको ऊपर ही लिंक मिल जाएगा, उस पर आप क्लिक कर देंगे और जैसे ही आप जुड़ जाएंगे तो आपको सब जो भी रेगुलर आपका वीडियो का लिंक भी उसमें मिल जाता है। और मैं एवरीडे कोशिश करती हूँ कि कुछ वॉइस मैसेज आप लोग के लिए छोड़ूँ, जिससे कि आप सभी आसानी से उसको समझ सकें क्लास में आज क्या होने वाला है, कंटेंट के बारे में मैं आप लोगों को। तो 14 तक हमारा रहता है आज, और कल हम आगे के क्वेश्चन जो हैं वो देखेंगे, कुछ और डिस्कशंस हमारे होंगे। तो कल की क्लास भी मिस मत करिएगा, कल हमारा कंटिन्यू mcq चलता रहेगा। तो कैसा लगा आज का सेशन आप बताइएगा, तो फिर हम, अ, जैसे टॉपिक्स होते जाएंगे तो थोड़ा-थोड़ा हम mcq भी करते जाएंगे। अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा है तो, अ, लाइक करिएगा, थोड़ी मेहनत हमारी भी रहती है, वो जब आप लाइक करते हैं तो लगता है कि हाँ अब थोड़ा अच्छा लग रहा है, थोड़ी राहत होती है। हम देखते हैं कि हमको किसी ने पसंद किया है कि नहीं, हर किसी को लगता है। तो काम के साथ साथ अप्रिसिएशन भी बहुत ज़रूरी होता है, तो आप लोग का ये अप्रिसिएशन ही मुझे मोटिवेशन भी देता है। तो आशा करती हूँ कि आप लोग कल भी मेरे साथ बिल्कुल टाइम से जुड़ जाएंगे। कोशिश करिएगा कि बिल्कुल, अ, राइट टाइम आप जुड़ जाइएगा। अ, 13 राइट गए, हाँ हाँ 13 आपके राइट गए, एक ही आपका गलत हुआ था। यस, बहुत अच्छा है, वेरी गुड। आ, किशोर जी का अब मैसेज आ रहा है। आप कहाँ थे किशोर जी इतने देर से? आपका अभी मैसेज आ रहा है। हम्म, लेट, अभी क्लास ख़त्म हो गई, अब आप आ रहे हैं। तो कुछ लेट भी रहते हैं क्लास में, कुछ बच्चे जो लेट आते हैं और फिर वो बहाने करते हैं, मैडम मेरी बस छूट गई थी, आ, मेरे ड्रेस में ऐसा हो गया था, मेरा जूता टूट गया था। तो ऐसे कुछ बहाने वाले बच्चे भी होते हैं। तो किशोर जी कल मैं आपको देखना चाहूँगी कि आप बिल्कुल टाइम से आए हैं, तो टाइम से आना है और रेगुलर अटेंड करना है। देखते हैं कि किसकी अटेंडेंस सबसे ज़्यादा रहती है, ठीक है। और बाय बाय, नवरात्रि की आप लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं और बहुत अच्छे से पूजा करिए, देवी से प्रार्थना करिए कि आपका हर मनोरथ पूरा हो। और कल हम फिर मिलते हैं। So bye bye all of you, Good night, take care, ध्यान रखिए, ठीक है।